delhi के सीएम arvindkejriwal की गिरफ्तारी से यूपी की सियासत में भी बवाल मच गया है। विपक्ष KEJRIWAL की गिरफ्तारी को लेकर एकजुट हो गया है। KEJRIWAL की गिरफ्तारी के फौरन बाद Samajwadi Party के मुखिया akhileshyadav ने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि ये गिरफ्तारी एक नई जनक्रांति को जन्म देगी। वहीं congress ने भी KEJRIWAL की गिरफ्तारी पर सवाल उठाए। congress नेता प्रमोद तिवारी ने कहा कि भय दिखाया जा रहा है, जो भी इंडिया गठबंधन में शामिल होगा उसका यही हश्र होगा। टाइमिंग को लेकर भी congress ने सवाल उठाए।
साफ दिख रहा है, सबके समझ में आ रहा है, लेकिन ये दांव उल्टा पड़ेगा भाजपा पर। क्या एक सर्विंग चीफ मिनिस्टर को वो कहाँ भागा जा रहा था? आप पूछते उनके घर पे, वो तो कह ही रहे थे, पर गिरफ्तार करके फिर ये भय दिखा रहे हैं आप कि जो इंडिया गठबंधन में शामिल होगा उसका यही हश्र होगा। डर पैदा करना चाहते हैं। और मेरा सवाल टाइमिंग पे है। एक तरफ कल ही supremecourt में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि हमने चुनावी बॉन्ड के सारे डिटेल सौंप दिए हैं इलेक्शन। तो उसके बाद जो भरतसना, जो एक भारतीय जनता पार्टी की छवि उभर रही है, जिन्होंने तो लूट लिया उन लोगों से, ईडी सीबीआई का डर दिखा के, इनकम टैक्स का डर दिखा के, जिनके हाथ कल तक जुर्म में डूबे हुए थे। और दूसरा, पहली बार गुजरात का सिंहासन डोल रहा है, जो AamAadmiParty और congress दोनों ने मिलकर वहां लड़ने की सोची है, उससे गुजरात में भी हिल गई है मोदी सरकार।
AamAadmiParty की नेता atish ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दावा किया कि bjp को ये डर है कि देश में अगर कोई एक नेता है जो उन्हें चैलेंज कर सकता है तो वो है arvindkejriwal. इसीलिए bjp हर संभव कोशिश कर रही है कि KEJRIWAL और AamAadmiParty को कुचल दें।
भारत के लोकतंत्र के इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर को केंद्र सरकार द्वारा गिरफ्तार किया गया है। ये भारत के लोकतंत्र के इतिहास में पहली बार हुआ है कि लोकसभा की चुनाव की घोषणा के बाद एक नेशनल पार्टी के नेशनल कन्वीनर को गिरफ्तार किया गया है। ये बिल्कुल साफ है कि arvindkejriwal जी की गिरफ्तारी भारतीय जनता पार्टी की एक राजनीतिक साजिश है।
ईडी का उपयोग करके एक विपक्षी दल के राष्ट्रीय नेता को गिरफ्तार करना एक ऐसे केस में जिसमें दो साल की इन्वेस्टिगेशन के बाद भी एक रुपए की भी recovery of proceeds of crime नहीं हुई है, एक ऐसे केस में गिरफ्तार करना जहां पर आज तक ईडी कोर्ट्स के सामने कोई भी सबूत नहीं रख पाई है, सिर्फ और सिर्फ ये दिखाता है कि ये भारतीय जनता पार्टी का डर है, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का डर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, भारतीय जनता पार्टी को ये लगता है कि अगर देश में कोई एक नेता है जो उन्हें चैलेंज कर सकता है तो उस नेता का नाम arvindkejriwal है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हर संभव कोशिश कर रहे हैं कि वो arvindkejriwal को कुचल दें, AamAadmiParty को कुचल दें। तभी एक के बाद एक, एक के बाद एक AamAadmiParty के एक एक नेता को, एक एक नेता को गिरफ्तार किया जा रहा है।
वहीं राज्यसभा सांसद कपिल सिब्बल ने भी कहा कि इंडिया गठबंधन के लोगों को इकट्ठा होकर इसकी खिलाफत करनी चाहिए।
तो इंडिया, india alliance को खुद तय करना है क्या करना है क्या नहीं करना। मैं तो शुरुआत से कह रहा हूँ ये बात कि अलायंस को इकट्ठा होकर, अ, इसकी खिलाफत करनी चाहिए और जिस तरह से तानाशाही चल रही है और दुरुपयोग हो रहा है, और इस केस में है क्या, कुछ भी नहीं, जीरो केस है। क्योंकि आप एक गवाह बुला लो, पहली स्टेटमेंट वो कहता है कि मुझे साहब कुछ नहीं मालूम, दूसरी स्टेटमेंट में कुछ कहा कि हाँ थोड़ा सा ये मुझे मालूम है, फिर तीसरी स्टेटमेंट होती है, फिर चौथी स्टेटमेंट होती है, फिर पांचवी स्टेटमेंट में कहता है कि हाँ साहब मुझे इन्होंने कहा था कि ऐसे ऐसे पैसे पहुंचा दो, ठीक है, फिर वो अप्रूवर बन जाता है, उसको बेल भी पहले मिल जाती है, फिर अप्रूवर बन जाता है। ऐसे दिनेश अरोड़ा, मगुंता, ये सभी लोग ऐसे ही अप्रूवर बने हैं। गवाही तो सिर्फ अप्रूवर्स की है और supremecourt ने कई फैसलों ने कहा है कि अप्रूवर की गवाही ऐसे मानी नहीं जाती जब तक कोई ठोस सबूत साथ में नहीं हो। तो साथ में तो वैसा भी कोई सबूत नहीं है। और ये भी सारी, अ, अ, सेक्शन 50 पीएमएलए की स्टेटमेंट्स हैं। तो इसमें कुछ है तो कुछ नहीं, लेकिन इन्होंने दिखाना है, देश की जनता को दिखाना है कि हम कितने स्वच्छ हैं। हालांकि ये मतलब कि जिनको इनको arrest करना चाहिए था उनसे तो उन्होंने बॉन्ड ले लिए, अब तो स्कीम भी खत्म हो गई, अब तो बॉन्ड भी नहीं इनको कोई दे सकता।
वहीं इन सारे आरोपों पर bjp ने पलटवार करते हुए कहा, जो जैसा करता है वो वैसा भरता है। manojtiwari ने KEJRIWAL पर निशाना साधते हुए कहा कि delhi की जनता आज गली-गली में मिठाई बांट रही है, हमको लूटने वाला आज गिरफ्तार हुआ।
देखिए, जो जैसा करता है वैसा भरता है।
arvindkejriwal जी ने delhi के खजाने को लूटा है। भोली भाली जनता, झुग्गी वाली जनता, अनऑथराइज कॉलोनी की जनता, delhi में पानी के लिए, साफ पानी के लिए तरसती तड़पती हुई जनता, आखिर उसकी हाय तो लगनी थी। वो अगर गलत करेगा तो फंसेगा। आज delhi की जनता खुश है। delhi की जनता गली गली में मिठाई बांट रही है कि हमको लूटने वाला आज गिरफ्तार हुआ। और माननीय कोर्ट ने स्वयं ही, ये गिरफ्तारी भी बड़ी विशेष है कि गिरफ्तारी से पहले गिरफ्तार होने वाले को पता था, आठ-आठ सम्मन को दरकिनार कर दिए और माननीय कोर्ट के पास गए और माननीय कोर्ट ने कहा भाई तो आपका भ्रष्टाचार बहुत बड़ा है, अपराध आपका बहुत बड़ा है, आप अभी तक क्यों बिना गिरफ्तारी के घूम रहे हो? और उनको गिरफ्तार होना पड़ा। तो मैं तो फिर से वही लाइन कहता हूं कि जो जैसा करता है वैसा भरता है। arvindkejriwal ने delhi को लूटा, आज उनका यह हश्र हो रहा है।